देखिए आज मुंबई में अंतिम दिन फारत जोरो यात्रा का रहा है और सबसे पहले हम राहुल गांदी जी को दिल से धन्यवाद देते हैं कि पूरे देश में नोने यात्रा किया चाहे कश्मीर से कण्या कुमारी हो या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्टी स्टेट से लेकर के हर जगर राहुल जी ने यात्रा की है और एक पैगांब एक शदेश देने का काम किया है जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है प्रसांगिक है आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है जहां टकरार की बात की जा रही है जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है जहां देश के सन्वधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है अस्थाई सरकारों को चुनुई वी सरकारों को लोक तंत्र में मद्दान जो आप लोग ने किया वैसी सरकारों को खरीदा जा रहा है EDCBI के जरिये ड़ा करके तोड़ा जा रहा है गिराया जा रहा है जहां सच नहीं केवल जूट का प्रपगेंडा चलाया जा रहा है सन्विधान लोक तंत्र पे खत्रा है वहां आदर ने राहूल गांदी जी ने सभी लोगों को जोड़ने के लिए देश के लोक तंत्र को बचाने के लिए देश के सन्विधान को बचाने के लिए अमन, चैन, भाईचारा कायम करने के लिए नफरत को हराने के लिए इन्होंने जो भारत जोरोयात्रा किया है इसके लिए हम दिल से धन्यवाद इनको देना चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी को देना चाहते हैं और यहां बैठे हुए सभी महागडबंदन और इंडिया अलाइंस के जो भी हमारे नेता हैं उनको भी हम धन्यवाद देते हैं कि इस दौर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो ड़ाया जा रहा हो लोगों को लालच दिया जा रहा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोकतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिती डाइवर्चिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठूए हैं कोई मोदी जी को हराने के लिए नहीं लोग इस सोच को हराने के लिए जो देश को बाटना चाहती है उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोधी जी से हमिच्शा जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचार भारा के लोगों के लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जिनोंने इशा से जिनका अज़ादी में कोई योगदान न रहा हो जो तिरंगा ना फेडाए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बड़े देश भक्त है अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है बहंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुदर के अंदर चले जाएंगे कार्पिट बिछा करके बैठ जाएंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भायों का हाई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहुल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या तब ये गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनरजी ड्रिंग भी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन्द विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन्द सहल आप देखर के फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनरजी ड्रिंक पीना पड़ेगा अरे डरने वाले लोग नहीं है यहां हम लोग लडने वाले हैं अपने लिए नहीं आपके लिए लडने आए हैं आपके लड़ाई लड़नी है इसलिए हम ये पैगाम लेकर क्या हैं लालु जी का डॉक्टर के सला पे जादा घूम्डे से मना किया गया है लेकिन लालु जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इन से लड़ते लड़ते लेकिन वो डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट्र में खास और पे बंबई में राहुल जी ने निमंतरन दिया और हम लोग यहां आए हैं और यहां बिहार की लोग भी बड़ी भातनी बच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके पडोश देता हैं इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के हैं मोधी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथी साथ वो जूट बोलने के फैक्टरी भी है मोधी जी जूट बोलने के मैंडिफेक्चर भी है होल सेलर भी है और डिस्ट्रिब्यूर भी है ये उनका काम है हम लोग सचे लोग है और सचे लोगों को कितना भी डराऊगे डरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लड़ेंगे इनके घीदर भबकी से हम लोग ड़नने वाले हैं आप बता हम लोग ड़ोंगे लड़ाई लड़ोंगे की नहीं लड़ोंगे साथ दीजेगा न सबका हम तो कहना चाहते राहूल गांदी जी जो यात्रा किये ये भो सकता है पहला चरण हो लेकि उनके सुक का दुखधर का भागिदार बढ़ना पड़ेगा हमेशा जनता के भीच रहना होगा क्योंकि इन लोग ने इतना नफरत फैलाया है आप उसमे इतना भेद भाव करा दिया है कि आज सोचना पड़ेगा कि इस भेद भाव नफरत को मिटाने में कितने साल लगेंग कि इसके लिए हमको हमेशा सब लोगों के बीच जनता के बीच रहना होगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो दुकान खोला है मोहबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जंडा बुलंद करने का काम कीजेगा आज यहाँ शरत पवार जी भी है उद्दव जी भी है आपको पता है ओपरेशन लोटेस हो रहा था यहाँ विधायकों को खरीदा जा रहा था डराया जा रहा था यह एक बात बता देते हैं आज महराष्ट्र सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर नहीं है सब डीलर है शरत जी के नाम पे नाम पे वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे रावल गांधी जी के नाम पे वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे यह लोग केवल डीलिंग करते है इसलिए वहाँ कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे डरे लोग गए गए अच्छा हुआ चले गए उससे कोई फ़र्क पढ़ने वाला नहीं है हमको कितरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का होसला रखते है उसलिए हम सब लोग यहीं हाएं क्योंकि जन्ता आप सब लोग हमारे मालिक है और आप लोगों का शिर्वाद मिलता रहना चाहिए अरे महराश्चा में तो कम से कम विधायकों को लेगे बिहार में तो हमारे चाचा को ही हाईजाक कर लिया कि बड़ा सुनते हैं मोदी जी भार बार कहते हैं बार बार कहते हैं कि मोदी जी की गारेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गारेंटी है हम मोदी जी को चैलेंज करते हैं मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गारेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गैरंटी दे के दिखा दो पहले कि वो फिर से पढ़ते ही कि नहीं पढ़ते ही है तो हम लोग चलो बिहार में चाचा जी गए तो गए हमारी शुब कामना है बड़े है अभी वाबक है लेकिन आहां वहां जो अवाम का पाकत मिल रहा है राहुल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा है वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोस्ती हो सर्वे वाले कुछ भी दिखाते हों गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाजपाने वह रिजर्ट हम ला करके देने का काम करेंगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जुठ हो जाएए एक जुठ हो करके लडाई लड़िगे ये मोदी जी क्या बोलते हैं दो करोर हम मोधी जी को चैलेंज करके बोलते हैं, सत्रा महिने के वल डिप टीशीम हम बिहार के रहे हैं, पाँच लाख लोगों को सरकारी नौकरी दिया, मोधी जी अपने दस साल में भी पाँच लाख क्या, कितना नौकरी दिये यह बता नहीं चकते, चैलेंज देतें, कितना सरकारी नौकरी दिया, सबसे ज़्यादा बहाली रेलवे का आता था, सब चीज प्राइबिटाइज कर दिया गया, खतम कर दिया गया, आर्मी में आता था, उसको जो है क्या किया, आप सब लोग जानते हैं कॉंट्राक्ट पे साड़ा चीज कर दिया गया है तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहें जादा सबें हम नहीं लेंगे सभी गन्मान देक्टियों को हमारे अभिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आ एक नारो लगाईएगा हम बोलेंगे भात्पा भगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भात्पा भगाओ भात्पा भगाओ भात्पा भगाओ पहुत बहुत धनिवाद जै हिंद जै महराश्चा